कानफर देहाद में सफा प्रबुख ने गिया जनता को संबोधिर बीजोपी सरकार पर साधा निशाना तहा किसान विरोधी है बीजोपी सरकार आगरा में जल निगम विभाग की बड़ी लापरवाई आए सामने विनसु रक्षवापकरण के काम कर रहे मजदूर लापरवाई की चलते पहले भी मजदूरों ने गवाई कर दिजाए वारबन्थी में कुंतुरेश्वर धाम पहुंचे जगदगुरु परवन्स आचार है लकिन घटना को लेकर दिया बड़ा वयान काम मंत्री को नहीं देना चाहिए स्थिवा और दोई में प्रास्पिक विद्याले में श्वाप्रों से लगवाई जारू जारू से लगाने का वीडियो वारल बीए से ने दिये चांच के निर्देश नमस्कार आप देख रहे हैं निज्वल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ काजो नरायन शुरवात करेंगे खबरों की आगरा के गड़ी भधौरिया के माधफ कुंज शेत्र में पानी की टंकी पर निर्मान कारे के दौरान जनलिगम विभाग की बड़ी लापरवाही सामनी आई है जहाँ पर मजदूर बिना किसी सुरक्ष अपकरण के जान जोखी में डाल कर काम करने को मजबूर हैं आपको उतादें कि इससे पहले भी लापरवाही के चलते कई मजदूरों ने अपनी जान गवादी है लेकिन फिर भी जनलिगम विभाग इसकी अनदेखी लगातार करता रहा है तस्वीरें आप देख सकते हैं कोई भी सुरक्ष अपकरण यहाँ पर मौजूद नहीं है और बिना सुरक्ष अपकरणों के यहाँ पर मजदूर काम करते हुए नजर आ रहे हैं इससे पहले भी इस तरह के लापरवाही जनलिगम की लगातार देखी जा चुकी है कई बार मजदूरों ने अपनी जान भी गवाई है लेकिन उसके बावजूद भी जनलिगम में भाग इसकी अनदेखी करता है अब मेटकनगर यार्ट्यू कारले में डियम सुमल पान ले च्वापे मारी की जिससे कारले और परिसर में अफरत अफरी मज़ गई इस दौरान कड़ा रुख अक्तियार करते हुए छान भीन की गई वहीं च्वापे मारी के दौरान कैश काउंटर पर ज्यादा कैश मिलने से कैशियर से स्पश्टिक करण मांगा गया तो परिसर में मौझूद एक युवक के संतोष्चनक जवाब नाग देने के चलते युवक को थानी भी ले जाए गया डियम ने टेस्ट थलका भी निरिक्षण किया है और अपने सामने टेस्ट भी करवाया तो मेटकर नगर में छापे मारी से अफरा तफरी का माहल देखा गया है तस्वीरे आप देख सकते हैं आपको तादें कि डियम ने छापे मारी किया आर्टियों में और यहाँ पर करमचारी जो हैं उनमें हरकम मचा हुआ नजर आया है कैश काउंटर पे ज़्यादा कैश होने पर भी उनसे सवाल जवाब किया गया तो अमबेटकर नगर की तस्वीरे आप देख रहे हैं आपको तादें कि यहाँ पर डियम ने टेस्थल काविन इरिक्षन किया है दरसल कई शिकायते मिल रही थी जिसको लेकर छापे मारी की गई तो एर्टियो कारले में डियम से मिल पान ने च्वापे मारी की जिससे कारले और परिसर में अफरत अफरी का महल देखा गया तो रान कड़ा रुखतियार भी अखतियार किया गया और इसमें छानवीर में की गई में इंशाप इमारी के दुरान कैश काउंटर पर जादा कैश मिलने से कैश यह से स्पश्टिक करण मागा गया तो परिसर में मौझूदा एक यूवप के संतोज जुनक जवाब ना देने के चलते यूवप को थाने भी ले जाये गया है दियम ने टेस्ट इस्थल का भी निरीक्षण किया और अपने सामने टेस्ट भी करवाए है वहीं वीजवारल होने के बाद स्थानी ग्रामिन और पुलिस हरकत में आ गई जिसमें एक व्यक्ति ग्रामिन महिलाओं को प्रियर करवाने की बात स्विकार रख रहा है वहीं दूसरे वीडियो में ग्रामिन ने ही इसाई मिश्णरी की तरफ से ग्रामिनों को हिंदू से इसाई बनाए जाने की बात कही है ग्रामनों ने धर्म परिवर्तन कराने के आरोप में इन लोगों को पकड़कर संग्रामपुर पुलिस के हवाले भी किया वहीं पुलिस मामली की जाच परताल में जुटी होई है अमेठी का ये पूरा मामला जहाँ पर इसाई मिश्मरी के सक्रिय होने से कई वीडियो वारल हो रही है धर्म परिवर्तन का खेल नहीं रुक रहा है एक व्यक्ति ये स्विकार कर रहा है कि उसने कई महिलाओं को इसाई धर्म अपनाने की बात कही है इसके साथी कई गाओं में जाकर उसने इसाई धर्म को काफी जादा प्रोसाहन दिया और लोगों तक पहुँचने की कोशिश की है हाला कि ग्रामिन काफी नाराज नजर आए और पुलिस को इसकी सुचना दी पुलिस मौके पर पहुँची है और कुछ लोगों को इरासत में भी लिया गया है तो अमेची के तस्वीरे आप देख रहे हैं जो आप पर इसाई मिशनरी लगातार सक्रिय हो रही है जिसका वीडियो तेजी के साथ सोचल मीडिया पर वारल हो रहे हैं अमेची का ही पुरा मामला है तो अमेची के तस्वीरे आप इसाई मिशनरी के सक्रिय होने का वीडियो वारल दरसल बताये जा रहा है कि कई महिलाओं को यहाँ पर प्रियर करवाई गई है और धर्म बदलने की बात भी उनसे कही जा रही है दूसरे वीडियो में ग्रामिन ने इसाई मिशनरी की तरफ से हिंदूों से इसाई बनाये जाने की बात कबूली है ग्रामिन ने धर्म परिवर्तन करानी के आरोप में उन लोगों को पकड़ कर पुलिस के हवाले भी कर दिया फिलहाल पुलिस इस पूरे मामिन की चानदीन में जुटी हुई है बारबंकी में आयोध्या के तब सिविल छाबनी के जगद गुरू परहमंस आचारे का लखिमपुर घटना को लेकर एक बड़ा बयान सामनी आया जगद गुरू परहमंस आचारे ने कहा है कि मंत्री को स्तीफा नहीं देना चाहिए उन्होंने कहा कि किसानों पर किसने गारी नहीं चड़ाई है किसान नहीं बलकि खालिस्तानी समर्थ को ने गारी पर हमला किया था जान बचाने की चलते गारी का सल्तुरन बिगड़ गया जिसे ये हाथसा हुआ ये वही लोग हैं जो 26 जनवरी के दिन तिरंगी की जगा दूसरे जंडे को लगा कर अपमान कर रहे थे ये वही लोग हैं जो रोड जाम कर देते हैं ये शेर की खाल में गीधर हैं इनके पीछे कुछ मंडी के विचोलिये हैं और कुछ राज़ितिक पार्टियों के एज़ेंट हैं जो अपनी सियासी लाप के लिए सरकार को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं आपको तादें कि लखिमपुर मामले को लेकर सियासत जोरो पर है वहीं देश के आम नागिक तो इस पर बात कर ही रहे हैं लेकिन अगर धर्म गुरुओं की बात की जाये तो वो भी सामने आ रहे हैं और अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं ऐसा जगद गुरु परमन्स आचारे में भी विवादित बयान दिया है परमन्सदास ने कहा है कि काड़ी किसीने नहीं चड़ाई है वो खालिस्तानी है वो किसान नहीं है उन्होंने गाड़ी पर हमला किया जिसके चलते गाड़ी का संतुलन बिगड़ गया और लोगों की जान चली गई कोई गारी नहीं चड़ाया है वो किसान नहीं वो खालिस तानी समर्थक जान लेवा हमला कर दिये तो जान बचाने के चक्र में गारी का संतुलन बिगर गया था और ऐसी कोई बात नहीं है जो ये लोग जो है तो 26 जनवरी को वही लोग हैं जो तिरंगे का अपमान कर दिये थे एक दूसरा जंड़ा टांग दिये थे ये वही लोग हैं जो रोड जाम कर देते हैं ये वास्तों में किसान नहीं है बलकि सेर की खाल ओड़े हुए ये सियार गीदर लोग जो है डटे हुए हैं इनके पीछे कुछ मंडी के बिचवलिये हैं अब कुछ राजनीतिक पार्टी के एजेंट हैं जो अपनी सियासी लाब के लिए गवर्मेंट को बदनाब करना चाहते हैं बिलकुर टेनी को इस्तिफा नहीं देना चाहिए और ना कि सक्त क कि विजय होती है डेनी ने कोई गलत नहीं किया है और जो यह किसान के आर्ट में जो लोग जो है तो सियासत कर रहे हैं इनके उपर प्रियंका वांडरा का इसमें क्या रोल है प्रियंका कोई किसान है क्या पिलिभीत के थाना जोहानावाद इलाके में बीती राज चोरों ने गाउं के ही तीन घरों में चोरी की घटना को अंजाम दिया आपको बतादें कि चोरों ने सड़क किनारे दीन दियाल के घर से करीब धाई तोला सोने के जेवर और पचास ग्राम चान्दी के जेवराद सहीद आठ हजार की नगदी लगभग तीन लाग की घटना को अंजाम दिया में चोरों ने गाउं के ही एक नेतराम की घर से भी आठ तोले सोने के जेवर करीब 800 ग्राम चान्दी के जेवराद सहीद 9,000 के नगदी समित करीब 4,70,000 की घटना को अंजाम दिया है कि सभी परिवारे की लोग दे राध ग्यारी नीन में सोय थे तब ही चोरों के दिवार फांद कर घरों में दाखिल होने के आशन का जताई जारी है वही घटना की सोचना पर स्थानी पुलिस के साथ ड्राइग स्कुएड और क्राइम वरांच की टीम मौके पर पहुँची और घटना की जाच में जुट गई है तो पीरी भीत का ही पूरा मामला है जोहाँ पर एक ही राध में चोरों ने कई घरों पर धावा बुला है लाखों की यहाँ पर लूट कर ली गई है और चोर आराम से फरार हो गई है फिलहाल इसकी सूचना पुलिस को दी गई है पुलिस मौके पर पहुँची है चानवीन की जा रही है कि एक ही रात में इतने घरों निशाना बनाये गया है और पुलिस के कारिश्वैली पर कही न कही सवाल खड़ी होती है इसके लावा पुलिस पर भी एक चुनावती देने की बात कही जा रही है आज हम जब सुबह उठी तीन बज़े के टाइम तो हमाई पत्नी ने जो है हमें उठाया और यह कहा कि कम्रा किसी ने खुला नादी कम्रा जो यह खुला हुआ था तो हमने कहा ही कम्रा जो है फिर हमने उटके जो देखा तो कमरे में यह सब सामान विखरा हुआ पड़ा और दोनों कमरों की इस्तेती थी इस सब को इसमें पहले से चोर खंगाल चुके थी हम तो यहीं लेटे थे पास में पड़ोस में कोई आहट नहीं कोई सब्सक्राइब दाखिल है जो है दीवार वह मतलब कूद करके अंदेशा लगाया जा रहा है कि इस तरह से जो है दाखिल है लगवा कितने की चोरी होगी है चार लाग सत्तर जार रुपए जिसमें 9000 नग द उनके अभी होई है और एक दूसरे है वो भी आस के लिए जो चोर है वो अज्यात है या कोई जान परचान है या कोई इस तरीका है अभी तो हम अज्यात ही कहेंगे क्योंकि इसके बारे हमें कोई जादा मतलब जनकारी नहीं है और इसी कवर पर जादा बेट के लिए मेरे सयोगी प्रांजल मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए है प्रांजल एक ही रात पे तीन घरों पर चोरों ने धावा बोला लाखों की लूट की आराम से फरार हो जाते हैं क्या कह रही है पुलिस प्रांजल मेरी आवाज मिल रही है आपको जी मिल रही है प्रांजल क्या मुझे सुन पा रहे हैं प्रांजल एक ही रात में तीन घरों पर चोरों ने धावा बोला है लाखों की लूट की है पुलिस कहा है क्योंकि पिलिभीत में लगातार प्राइम बढ़ रहा है चोरों की बढ़े बादा दिवारा आपको बताना चाहिए इस पुछिस परप्टना को अंजाम दिया है लगाता इस तर्बित के लिए शेतर में हो रही है और यहाँ पोलिस को लगाता इस नोगाता पेटे चले आगे लेकिन पोलिस यहां के काड़ estos एक खड़ाब है कि आप सब्सक्राइन आप बतारा चालिए आपको बतारा से खड़ी आपगे ले जेवर के कि आप सब्सक्राइब है लेक्षे खड़ार हैं जो इनके खड़ इस घर्षे चिय जेवर हैं अन्दा खड़ार हुएं बिल्कुल प्रांजल जो ग्रामिन हैं उनमें किस तरह का महौल बना हुआ है क्योंकि काफी गुसाय ग्रामिन होंगे काफी देशत में होंगे डर रहे गाउने सब्सक्राइश का महुए यहां कि राती कि राती को आदी सब्सक्राइश को अग्या पर जया बताई रात्या को यह गष्णा क西्ट आ है बिल्कुल पुलिस का क्या कह रहा है क्योंकि 2X2 बी टीम मौके पर पहुंची है पुलिस कर्मी मौके पर पहुंच हुए हैं और ये कही न कहीं कहा जा सकता है कि पुलिस को खुली चनौती है चोरों की कि चाहे पुलिस कर्मी अपनी पिट कितनी भी थप थपा ले लेकिन जो हैं वो लगातार चोर की घटना को अंजाब देते रहेंगे और पुरिस की कारिश्वाली पर सवाल खड़ी होते रहेंगे जी आपको बताना चाहिए कि बड़ा सवाल यहां पर विनेट की तरीकर चोरी की घटना हुई है और दोने के वाद में लोगों को पता चला करता है आप तमाम के लोग की वहां को पहुंचे और पूरे मामिले की जानकारी पहुंचाने के लिए तो पहली भीत में चोरी की वार्दात लगातार बढ़ रही है चोरों के होंसले बुलंद हैं और कहीं न कहीं सीधी चुनाथी वो पुलिस को देते हुए नजर आ रहे हैं एक ही रात में तीन घरों में चोरी की घटना को अंजाम दिया गया है लाखों रुपे लूट कर चोर आसानी से फरार हो जाते हैं बुलंद शेयर के सिकंदराबाद के गाउं में धान के पुलों से भरी पिक अफ वैन हाई टेंशन लाइन से टकरा गई जिससे पिक अफ वैन में भीशन आग लग गई वहीं पिक अफ वैन में आग लगता देख ड्राइवर से में तीन लोगों ने कूद कर अपनी जान बचाई आग उजाने के दुरान पिक अफ ड्राइवर भी बुरी तरह से चुलस कया इस्थानी लोगों ने इसके सुचना फार बिगेड को दी लेकिन सुचना मिलने के बावजूद फार बिगेड नहीं पहुची जिसके बाद आसपास के खेत में काम कर रहे लोगों ने आग उजाने की बहुत कोशिश की और कड़ी मश्रक्कत के बाद आग पर काबू पाए गया बुलन शहर के तस्वीरे आप देख रहे हैं जहां चालक समीर तीन लोगों ने कूद कर अपनी जान पजाई हैं बताय जा रहा है कि हाई टेंशन लाइन से पिकप वेंट टकरा गई जिससे आग लग गई और आसपास के खेत में काफी जादा आग की लपटें उठने लगी लोगों ने बहुत कोशिश की आग उजाने की फार बिगेड को सुष्टा दी गई लेकिन समय पर फार बिगेड नहीं पहुंचे तो दमकलिवाद की गाड़ी पहुंची बोक फर नहीं पहुंचे अग्री निटेंस लगी हाइध एस लाइन जा रही है इसमें तार टाच हुए गाड़ी आ रही थी है कूले भरके उसमें तच होके यह उससे आग लगी है वह गाड़ी जाकर आगए अपने खेत में पानी बर रहा था उसमें जाकर खाली करवाई इसमें आग जब की जोकी तव लगी रह गई और उसके बाद में वहीं ग्रेटर नौड़ा में पुलिस को बड़ी सफलता हात लगी जोहाँ पर सुरजपुर कोतवाली पुलिस ने 55 लाख उर्पे की फर्जी लूट का खुलासा किया है खुलासा करते वे पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफतार किया जिनकी निशान दही पर 55 लाख रुपे भी बरामत किये गए हैं इनके पास से पुलिस ने एक कार एक अवे तबंचवा दू चाकू दो फर्जी आदार कार भी बरामत किये फिलाल पुलिस ने तीनों आरोपियों को गिरफतार कर जेल फेज दिया है तो गुरेटे नोयरा में 55 लूट का पुलिस ने खुलासा कर दिया आरोपियों को गिरफतार कर लिया गया है आपको तादें की लगातार इनकी सनलिपता बढ़ती जा रही थी एक एक करके फर्जी लूट की खटनाओं को ये अन्जाम दे रहे थे इंदर डाल दिया और उसकी गाड़ी में पच्पन लाख रुपे से भरा हुआ बैक था जो दूसरी एक गाड़ी थी इको स्पोर्ट्स गाड़ी उसमें एक लेकर चला गया गया गन लगा गया इसमें तदकाल हमने फायर दर्ज की दर्ज करने के बाद जिनका पैसा था उनको बलाया उनसे बात की उन्होंने बताया कि ये प्रॉपर्टी का कुछ काम था उनका दिल्ली में वहां इनका कि कुछ बाते हमें विरोधा भासी लगी और डिटेल में जाकर के बात की तो पता चला कि ड्राइवर जो है ये बीच में रुका है और उसके कुछ ऐसे स्टेट्मेंट से जो सही नहीं थे जो विरोधा भासी थे उस पर हमने उससे और कडाई सपूर्टाच की उसने बताया कि उसका एक साथी जिसका नाम रॉबिन और प्रॉकी है और उसका भाई अमित ये तीनों लोग इस घरना में इन्वाल है हर दोई के एक प्राप्निक विद्यालिया में बच्चों की तरफ से ज़ारू लगाने का वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है वीडियो वारल होने के बाद मामले में कारवाई की मांग होने लगी तो बीएसे ने पूरे मामले की जार्च बिठाई है और इपोच मिलने पर कारवाई की जाने की बात कही स्कूलों में लाखों कुश्चों के बावजूद विवस्थाएं सुधाने का नाम नहीं ले रही शासर इस तर से इन स्कूलों में विवस्थाएं सुधाने के नाम पर पानी की तरह पैसा भाया जा रहा है लेकिन इस्थिती जस्की तस्पनी रहती है ब्लॉग कड़ियावा के प्रात्मिक स्कूल रावल स्कूल का एक ऐसा ही मामला सामनी आए जिसमें काफी छोटे बच्चों से स्कूल में जाडू लगवाई जा रही है इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है अलाकि वीडियो बारल होने के बाद मामले वीकारवाई के मांग होने लगी जिसके बाद वीएसे वीपी सिंग ने पुरे मामले की जाच के आदेश दे दिए हैं हर दोई की तस्वीरे आप देख रहे हैं प्रात्मी विद्याले में शात्रों से जाडू लगवाई जा रही है जिनके वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रही है वेडियो मेरे भी संग्यार में आया है आज ही प्राथियों के जाले रावल विकास खंद तड़ियामा का है जिसमें कुछ बच्चे जाड़ू लगाती वे दिखे गया है असपश्ट निर्देश है कि बच्चें से कोई कारे नहीं कराए जाए विकास खंद सिच्चा दिखारी तड़ियामा से जाज का राख्या मांगी गई है तन्म साथ संबंदित के विरूद का ठोर कारवाई की जाएगी समाजवादी पार्टी के रास्टी अधियस अखलेश श्यादव समाजवादी विजवय यात्रा रेकर पहुंचे कानपुर देहात जहां पर जंता को संबोदित करते वी अखलेश श्यादव ने विजवी सरकार पर जमका निश्याना सादा है अखलेश यादर ने बीजोपी को किसान विरोधी सरकार बताया और कहा कि बीजोपी सरकार पिश्रे दलित अल्प संक्या की विरोधी है बीजोपी सरकार भेदभाव कर बुल्डोसर चला रही है इस सरकार में IPS फरार है सरकार में पिश्रों और दलितों समेतल्प संक्यक लोगों के साथ अत्याचार किया जाता रहा है नर्दोश लोगों को जबरन जेल में भीचा जा रहा है आज हम लोग बहुत गवर्मान देट में वो कर रहे हैं महसूस कर रहे हैं और हो सकता है आपको खुद दिखाई दे रहा होगा कि आज जनता कितनी खुष है उनको ये लग रहा है कि हमारे अच्छे दिन आने वाले समाजवादी पालिटी को जो रत यात्रा निकल लाए इसका क्या उद्देश है इसका उद्देश यह है कि पुना 22 में हम लोग सरकार बना रहे हैं और अखलेज जी को पुना मुक्वंत्री बनाएंगे तो जब बिजय यात्रा लिख चुका है तो आप समझ लिजे कि हमारी बिजय तैह है और आप लोग को दिख रहा होगा पुरे प्रदेश में एक समाजवादी के लेहर चल लई इह और आगलेज जी साल 2020 की बड़ी सुर्ख्यों में शुमार रहा कानपूर का संजीत यादव हत्याकान एक बार फिर सुर्ख्यों में है हत्याकान के डेर साल बीच वाने के बाद भी अब तक कानपूर पुलिस संजीत यादव की डेड बॉडी नहीं बरामत कर सकी है इस हत्याकान में पुलिस की मौजूदगी में संजीत यादव की परिजनों ने 30 लाख रुपे बताव फिरोती की रकम अपरण करताओं को दी थी लेकिन ना तो पुलिस अपरण करताओं को पकड़ सकी और ना ही संजीत को ही बचा सकी सिर्फ आधा धूरा खुलासा कर पूरे मामले से पल्ला जाड़ लिया गया था हलाकि CM योगी ने हत्याकान का संग्या लेकर CBI जाज की सिस्तुती उस समय कर दी थी लेकिन CBI ने अब जाकर FIR दर्ज की है अब देखना होगा कि आखिरकार किस तरह से पूरे मामले में CBI परदा उठा पाती है तो देड़ साल पहले संजीत हत्याकान पूरी तरह से फेमस हुआ था लोग लगातार संजीत मामले में इंसाफ की मांग कर रहे थे परिवार के लिए लेकिन ना तो इस पूरे मामले का सही तरीके से खुलासा हो पाया है ना ही आरोपी पकड़े गए हैं और ना ही डेड़ बोडी अब तक संजीत की मिल पाई है परिवार आज भी उमीद लगाए बैटा है कि जल्द ही उन्हें इंसाफ मिलेगा लेकिन इंसाफ कब मिलेगा यह सबसे बड़ा सवाल है सारा था योगी जी हमारी तरह भी ध्यान देजिए आपने CBI चांच किंगे आदेश कर दिया बहुत अच्छी वात है हम चाहते थे बहुत दिल से चाहते थे आज मेरे भाई को मारे भी ही डेड़ साल हो गया हमें ऐसे साख्छी मिल जए जो हमारे भाई को न्याय मिल सके. मेरे भाई, मेरे माबाप का एक लौता सारा चला गया. क्या लगता है आपको न्याय जी? योगी जी अगर चाहेंगे, योगी जी, सब कुछ कर सकते हैं. जो सीवी आई के अधिकारी आयते हैं, उन्होंने कुछ बोले नहीं थे, पिता जी के साइन करा थे, और एड्रेस लगी के चले गया हुए थे. और इसे के साथ तिलाल खबरों में इतना ही आप बढ़े रहें, न्यूस वरल इंडिया के साथ. झाल खबरों में जाब बढ़े रहें, झाल झाल ग्योस वरल गगी के साथ.